Hello all, good morning. Uh, welcome to Scope Computer. So आज से हम <clears throat> art cam का जो कोर्स होता है और artcam की जो ट्रेनिंग है वो स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। तो जो भी आपका सीएनसी के अकॉर्डिंग हमारा पार्ट होता है, ठीक है, लाइक वो आपका टू डी ड्राइंग हो, थ्री डी ड्राइंग हो, इवन आपका कैड की ड्राइंग हो, डी एक्स एफ फाइल हो या ई पी एस फाइल हो, ठीक है, वो सारी चीज़ों से रिलेटेड हम वर्क कर सकते हैं इसमें। और सीएनसी बेसिकली दो टाइप से हमारा सीएनसी होता है, एक टू डी का ड्राइंग होता है और एक थ्री डी का ड्राइंग होता है। इन बिटवीन बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे हमारा टू पॉइंट फाइव डी होता है, ठीक है, फेस स्कल्प्ट होता है, देन उसके बाद हमारा प्रोग्रामिंग का पार्ट स्टार्ट होता है। तो मैन ऑफ द थिंग ये है हमारे पास कि जो हम काम कर रहे हैं वो कैसे कर रहे हैं और किस तरीके से कर रहे हैं, क्योंकि हमारी जो मशीन चलेगी वो सॉफ्टवेयर की प्रोग्रामिंग के अकॉर्डिंग चलेगी। अदर आज हमारा प्रोडक्ट सही नहीं है या फिर हमारा प्रोग्राम बिल्कुल परफेक्ट नहीं है तो हमारी ऑब्वियसली मेरी मशीन जो है वो परफेक्ट नहीं चलेगी, कहीं ना कहीं वो हमें मिसिंग दिखा देगी या कोडिंग में मिसिंग दिखा देगी या आउट ऑफ मटेरियल चली जाएगी, आउट ऑफ बेड चली जाएगी। तो इसलिए हम जो भी वर्क करते हैं सीएनसी में बी केयरफुल और थोड़ा सा ध्यान से रख के अगर हम करेंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट हमें मिलेगा। और डिपेंड करता है कि मैं क्वालिटी कैसी देता हूँ, ठीक है। बेसिकली क्वालिटी की अगर हम बात करें तो सॉफ्टवेयर से क्वालिटी का और सीएनसी मशीन का प्रोग्रामिंग से कोई लेना देना नहीं है, फिर भी हम क्वालिटी को मेंटेन करके चलते हैं कि हमारी विजिबिलिटी बहुत अच्छी तरीके से दिखे। अब बात करते हैं हम टू डी ड्राइंग और थ्री डी ड्राइंग की, ठीक है। अगर मैं टू डी की बात करता हूं तो टू डी का मतलब होता है जैसे भी कोई भी मुझे जाली का कटिंग करना है, लाइक अगर मुझे इस तरीके की कोई एक जाली कट करनी है, ठीक है, या मुझे इस तरीके का कोई भी थ्री डी एक डिजाइन बनाना है, ठीक है, तो ये सारी चीजें क्या होता है आपका artcam में होता है इजीली। हम अदर सॉफ्टवेयर से भी काम कर सकते हैं, बट होता क्या है कि कई बार मेजरमेंट का कहीं ना कहीं इश्यू आ जाता है हमें, इसलिए हर चीज के लिए हम artcam को ही प्रोग्रामिंग के लिए लेते हैं। अब प्रोग्रामिंग बेसिकली क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट मशीन्स की जो कैपेबिलिटी होती है उसके अकॉर्डिंग आपकी प्रोग्रामिंग चलती है, ठीक है। बेसिकली जो सीएनसी की फुल फॉर्म होती है वो होती है कंप्यूटर, ठीक है, न्यूमेरिक कंट्रोल, यानी कि कंप्यूटर के थ्रू नंबर्स को बनाना, एक लाइन वाइज मशीन को चलाना, that is the called by CNC. Okay, अब हमारे पास बहुत तरीके के सीएनसी प्रोग्रामिंग होती है, ठीक है। लाइक हमारे पास होती है सीएनसी मेटल होती है, सीएनसी राउटर होता है, सीएनसी लेथ होता है। लेथ यानी कि जो 360 के रोटेशन पे घूमे, जिसको हम रोटरी भी बोलते हैं।
मेटल होता है, ठीक है, लेजर पार्ट होता है आपका, फाइबर लेजर होता है आपका, ठीक है, फाइबर स्टोन होता है जिससे हमारी पानी के थ्रू मशीन चलती है, वो भी आपका पानी का इतना हैवी प्रेशर होता है कि हमें <clears throat> वो पत्थर को कट कर देता है, ठीक है। बट अभी हम जो बात कर रहे हैं वो कर रहे हैं हम बिट के थ्रू काम करना। बिट के थ्रू का मतलब ये होता है कि पत्थर को या लकड़ी को हमें एक स्टोन मेटल के जो बिट होता है उससे हमें कटिंग करना है। अब डिपेंड करता है कि मेरा डिजाइन कैसा है, कि जिस तरह से ये डिजाइन है तो इसमें ये हिस्सा डाउन है, ये अप है, फिर डाउन है, फिर अप है, तो इट विल बी आपका कोल्ड। जब इस तरीके से इम्बोसिंग इफेक्ट्स आ जाते हैं हमारे पास, तो हमारे पास क्या होता है, थ्री डी का पार्ट आता है, ठीक है। इस तरीके की जैसे हमारे पास कोई टू डी जाली आ जाए, ठीक है, तो अब इसमें जो कटिंग पार्ट है वो क्या है, व्हाइट हिस्सा है। ये हमें थोड़ा देखना पड़ेगा और समझना पड़ेगा कि हम किस तरीके से इसको यूटिलाइज करते हैं। तो ये जो पार्ट होता है वो हम क्या करते हैं कि टू डी में आता है, ठीक है। और थ्री डी में बेसिकली क्या आता है कि किसी भी पार्ट को आपको इस तरीके का कोई डिजाइन बनाना है या इस तरीके के डोर्स पे कोई डिजाइन बनाना है, ये सारी चीजें क्या है हमारे पास थ्री डी में आती हैं, ठीक है ना। ये इस तरीके से अगर मुझे कोई डिजाइन बनाना है ये थ्री डी में आता है। तो दोनों पार्ट ही डिफरेंट डिफरेंट है मेरे लिए। जैसे इस तरीके से ये थ्री डी में आता है, ठीक है। ये आप ग्रूविंग से काम कर सकते हैं। अगर हम जूम करके देखें तो एक हाफ पार्ट सा बन रहा है, ये आपका डिफरेंट तरीके का वर्क है, ठीक है। इस तरीके से मेहराब का पिलर, ये पिलर जो है ये लेथ में आता है, ठीक है। बेसिकली बहुत रियर में हम लोग इतना बड़ा पिलर कटिंग कर सकते हैं क्योंकि आठ चार का बेड होता है, उस पर हम मैक्सिमम सात फुट का या साढ़े सात फीट का ही हम बेड पे कटिंग कर सकते हैं। तो वो वाली जो चीज है वो हम लेथ पे काम होता है ये, ठीक है। और बाई हैंड भी कर सकते हैं। ये जो डिजाइन है वो बाई हैंड है और हमने इसको सीएनसी में दिया हुआ है पार्टी को। तो इस तरीके से पार्टी ने हमसे सिर्फ इतना ही मांगा था, तो हमने ये उनको दिया। तो जो वर्क करता है Scope Computer, वो Scope Computer वर्क कराता है लाइव प्रोजेक्ट्स पर आपको, ठीक है, कि ये प्रोजेक्ट आया हमारे पास, इस पे आप काम करिएगा। तो इससे क्या होता है, हमको सारी चीजें क्लियरेंस होती रहती है और मुझे इतना कॉन्फिडेंस मिलता रहता है कि यार ये प्रोग्राम मेरा सीएनसी के लिए गया हुआ है। तो we are not a fresher, हम फ्रेशर नहीं रहते, हमारे लिए फिर क्या हो जाता है, वो एक एक्सपीरियंस ऐड हो जाता है। तो यहीं पे Scope Computer से कोर्स करने का यही बेनिफिट मिलता है हमें कि हम लाइव प्रोजेक्ट्स पे आपको काम कराते हैं, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम थोड़ा सा सॉफ्टवेयर की। तो सॉफ्टवेयर जो ये है, ठीक है, artcam 2018 पे हम ट्रेनिंग देते हैं। इससे ओल्डर भी बहुत सारे वर्जन है, जैसे सेवन है, एट है, एट पॉइंट वन है, नाइन पॉइंट वन है, नाइन प्रो है। उसके बाद ज्वेल स्मिथ, डेलकेम ज्वेल स्मिथ जो कि artcam का ही सॉफ्टवेयर है। फिर उसके बाद आपका ऑटोडेस्क के पास गया। और अभी रिसेंटली अगर मैं बात करूं तो ऑटोडेस्क कंपनी जो है वो आपका artcam के साथ डिसकंटिन्यू है, ठीक है, बट अभी भी सॉफ्टवेयर आपका artcam ही चल रहा है, ठीक है। और अगर यही चीज हम नए सॉफ्टवेयर के लिए जाएंगे, ठीक है, तो ये सॉफ्टवेयर हमें कार्वेको कंपनी का मिलेगा, ठीक है। अभी जो हैंडल कर रही है इस कंपनी को, ठीक है, artcam को, वो कार्वेको कंपनी हैंडल कर रही है, नॉट है, ठीक है, ऑटोडेस्क। बट स्टिल अभी भी आपके पास artcam 2018 ऑटोडेस्क का ही मिलेगा आपको, ठीक है, ना कि हमें, ठीक है, कोई अदर कंपनी का सॉफ्टवेयर मिलेगा। तो ये बहुत हमारे लिए इजी हो जाता है और बहुत सिंपल सी चीज है हमारे पास, ठीक है। और हमें इससे कुछ ज्यादा बेनिफिट नहीं है, ठीक है, हमें सिर्फ काम करना है artcam के लिए और artcam हमारा होना चाहिए जो भी हमारे पास है। यहाँ पे हम artcam लेटेस्ट सॉफ्टवेयर में इसलिए कराते हैं क्योंकि आपको लाइव बैकअप शो कराता रहता है। लाइव बैकअप का मतलब यानी कि जो भी हम काम करेंगे ना वो प्रॉपर तरीके से एंड स्मूथ, रियली स्मूथ जो होता है वो आपको वर्क शो कराता है। ओल्डर वर्जन में क्या होता है, it will be little bit difficult, okay, थोड़ा स्टक होके चलता है बिकॉज वो क्या है, लोअर रेजुलेशन पे काम करता है। लोअर रेजुलेशन एक्चुअली होता क्या है, लोअर रेजुलेशन होता है कि आपकी क्वालिटी को थोड़ा डाउन करके दिखाता है, तो वो फिर मशीन में भी थोड़ा सा डाउन कहीं ना कहीं हमें हल्का सा दिखता है, बट उसके लिए भी हमारे पास सॉल्यूशंस है, वो भी हम काम कर लेते हैं, ठीक है। सो अभी हम बात करते हैं, यहाँ पे हमारे पास ये इंटरफेस है। This is not a totally hundred percent interface of software, it will be only ten percent, ठीक है। तो यहाँ पे हम टेन परसेंट की बात करते हैं कि हमारा सबसे पहले आता है न्यू मॉडल, उसके बाद new project and open file, okay. Same ऐसा ही आपको मेन्यू बार में भी यही ऑप्शंस नजर आते हैं, ठीक है। न्यू है, ठीक है। अब न्यू में ही सारी चीजें आपको अवेलेबल मिल जाती हैं। देखो प्रोजेक्ट मिल गया, न्यू मॉडल मिल गया, ठीक है, मॉडल मिल गया, ठीक है, और ओपन ऑल्सो आपके पास अवेलेबल है। हर सॉफ्टवेयर की शॉर्टकट की control O, control S, control plus N, everything, okay, वही होती है हमारे पास, ठीक है। एंड उसके बाद देखिएगा न्यू मॉडल पे जब हम क्लिक करते हैं तो हमारे पास एक न्यू मॉडल की एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है, और ये डायलॉग बॉक्स इतना इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए कि कितना सीट पे आपको काम करना है। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास आठ चार का बेड है, यानी कि आठ चार का मतलब एट फुट एक्स में है और वाई में आपके पास, ठीक है, ठीक है, <clears throat> फोर फीट आपके पास एक्स में है और एट फुट आपके पास वाई में है, या इट विल बी, अगर हम इसको इंचेस में कन्वर्ट करते हैं तो 96 सिक्स इंटू फोर्टी एट होता है, बट आपका जो 100% बेड है वो कभी भी 100% बेड पे मशीन नहीं चलेगी, यानी, यानी कि आपको पास कितनी चलेगी, 47 इंटू नाइनटी फाइव या 95.5 इंटू forty seven point five, okay. तो आधा इंची का हमें गैप लेके चलना पड़ेगा, तो ये हमें ध्यान में रख के काम करना है कि किस तरीके से हम उस पर वर्क कराएंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखिएगा न्यू मॉडल, न्यू मॉडल के बाद आपके पास ऑप्शन आता है डायमेंशन। डायमेंशन का मतलब ये होता है कि विड्थ और हाइट जो है वो क्या रखनी है। इसका मतलब ये होता है कि कितना डिजाइन पे आपको काटना है। मान लो कि किसी ने आपको एक जाली दे दी और उस जाली का साइज जो है वो आपको इंचीज में दिया पार्टी ने या फिट में दे दिया, ठीक है। उसने बोला कि भाई मेरे को चाहिए तीन फीट चौड़ा, यानी कि एक विड्थ हो गई मेरे पास थर्टी सिक्स और हाइट मेरे को चाहिए फॉर एग्जाम्पल ठीक है फोर्टी टू इस तरीके से मान लो किसी ने कोई जाली दे दी या फिफ्टी टू जाली दे दिया, ठीक है, इस तरीके से थोड़ा सा कर दिया, ठीक है। अब ये हमने साइज़ डाल दिया, उसके बाद सेकेंड नंबर पे जो ऑप्शन आता है वो होता है सर यहाँ पे रेजुलेशन। रेजुलेशन का मतलब होता है कि आपकी इन यानी कि सॉफ्ट कॉपी पे आपका प्रोडक्ट कैसा विजिबिलिटी में आ रहा है, क्या क्वालिटी में आ रहा है। तो अगर ऑब्जेक्ट आपका छोटा है, ठीक है, यानी कि छोटा मतलब अभी ये छोटा ही ऑब्जेक्ट है, अगर बहुत बड़ा है यानी कि 20 फीट बाई 20 फीट है, 20 फीट बाई 10 फीट है, तो हम इसका रेजुलेशन को कम करेंगे। बट अगर मान लो चार फीट पांच फीट छह फीट समथिंग आठ फीट है, तो आप इसका रेजुलेशन को हंड्रेड परसेंट रखें, तो इससे क्या होगा, क्वालिटी आपकी बिल्कुल प्रॉपर कॉर्नर्स बनेंगे हमारे पास, इनसाइड कटिंग में कोई जर्क नहीं आएगा, तो इसलिए हम इसको हंड्रेड परसेंट रखते हैं। थर्ड नंबर पे बात करते हैं हमारा यूनिट। यूनिट का मतलब होता है कि इंचेज और एमएम। हम हमेशा जब भी हम मशीन का प्रोग्राम बनाते हैं तो मशीन को हम एमएम में काउंट करते हैं। जैसे हमारे पास मशीन के प्रोग्रामिंग की बात करते हैं तो जैसे जी कोड एमएम टैप होता है, इसी तरीके से डॉट आर्क एमएम होता है, डॉट आर्क इंच भी होता है, बट हम जो काम करते हैं वो एमएम में काम करते हैं। मशीन हमारी जो वर्क प्रॉपर होता है, क्योंकि एमएम इंच से बहुत छोटा होता है, इसलिए हम इसको एमएम में लेते हैं और मशीन हमारा प्रॉपर तरीके से वर्क करता है, इसलिए हम इसको एमएम में कन्वर्ट करते हैं। ओके, लास्ट जो ऑप्शन है इसमें ये देखेगा आपको ऑरेंज कलर का, इसको बोलते हैं मशीन का ओरिजिन पॉइंट या होम एक्सिस भी बोल सकते हो आप लोग इसको। एक ही मशीन को कहां से रखकर चलाएं, पहला पॉइंट तो आपको मशीन को देना पड़ेगा ना। जब भी हम मशीन को चलाते हैं तो हम उसको एक पॉइंट देते हैं कि यहां से ये मेरा मशीन चलनी चाहिए, उसके बाद कटिंग होगी। तो प्रोग्रामिंग भी आपका उसी के अकॉर्डिंग रेडी होता है। तो ये हमें प्री डिफाइन करना पड़ेगा कि आप मशीन को सेंटर से चलाते हो या लेफ्ट से चलाते हो, ठीक है। ये अगर मैं बोलूं कि आपके पास दो ऑप्शन है, नहीं, मेरे पास यहाँ पे ऑप्शन है फाइव, यानी कि लेफ्ट हो गया, राइट हो गया, टॉप हो गया और टॉप लेफ्ट हो गया, top right, top left and centre also. अब यहाँ पे क्या होता है, ये जैसे ऐसे रखा हुआ तो ये अपने ग्राफ के अकॉर्डिंग काम करता है, राइट ना। अगर हम यहाँ पे रखते हैं तो एक्स जीरो से प्लस की जाएगा और वाई जीरो से प्लस की ओर जाएगा, राइट। बट अगर यही चीज मैं राइट साइड में कर देता हूं, राइट बॉटम में, तो अब क्या होगा, अब यहां पे एक्स तो माइनस होगा और वाई प्लस होगा, ठीक है, और वाई माइनस में भी जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से यहां पे दोनों ही माइनस में, यहां पे भी आपका एक्स प्लस होगा और वाई माइनस होगा, और सेंटर से एक्स प्लस और एक्स माइनस X plus, X minus, X, Y plus and Y minus also. Okay, so ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कहाँ से आपको चलाता है, चलाना है प्रोग्रामिंग को। और दूसरी चीज ये होता है कि हमारा जो ऑपरेटर होते हैं मशीन के, वो हमें बता देंगे कि सर मैं यहाँ से मशीन को रख के चलाऊँगा तो आप प्रोग्राम मेरे को यहीं से करके दीजिएगा, तो वो चीज हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। Okay, clear. Next thing okay करते हैं। जैसे ही हम इसको ओके करेंगे तो मेरे पास 100% सॉफ्टवेयर इंटरफेस विजिबल हो जाएगा। तो ये जो 100% सॉफ्टवेयर विजिबल सॉफ्टवेयर होगा अब आपका इंटरफेस, यहाँ से हमें पूरा काम करना है। तो ये हमारे पास देखिएगा पूरा सॉफ्टवेयर खुल गया है, येलो कलर की स्क्रीन आ गई है मेरे पास। एंड उसके बाद देखिएगा लेफ्ट साइड में ऑल्सो मेरे पास कुछ टूल्स आ गए हैं, टॉप में बहुत सारे टूल्स आ गए हैं, राइट साइड में कुछ पैनल्स आ गए हैं जो कि लिखे हुए हैं, वेक्टर हो गया, बिटमैप, ठीक है। तो आज हम पूरा इंटरफेस की ही बात करने वाले हैं और हम इंटरफेस की ही बात करेंगे। तो ये जो चीज है आप इस तरीके से देख सकते हो कि फर्स्ट ऑप्शन जैसे दिख रहा है आपको यहाँ पे अपने पास न्यू मॉडल, वो सारी चीजें जो आपको मेन्यू बार में जो दिख रही है ना, लाइक व्यू में, आ, फाइल में जाएँगे, एडिट में जाएँगे और उसके बाद आप यहाँ से व्यू में जाएँगे, वो सारे ऑप्शन ना आपको यहीं पे ओपन ही मिल चुके हैं, ओपन ही मिल चुके हैं आपके पास, ठीक है। तो अगर हम इस तरीके से कोई भी काम करते हैं तो हमारे पास वो सारी चीजें वर्क करेगी, ठीक है। तो हम उस वर्क को भी यूटिलाइज करेंगे किस तरीके से काम करना है, ठीक है। तो आपको ये नहीं सोचना है कि जी <clears throat> यहाँ पे तो कुछ अलग है और यहाँ पे कुछ अलग है, ऐसा कुछ नहीं है। सारी चीजें कॉमन ही होती हैं, बस कुछ चीजें आपको ओपनली मिल जाती है, कुछ चीजें आपको क्या है इनसाइड में जाके हमें ढूंढनी पड़ती हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूँ, अगर किसी ने ओल्डर वर्जन देखा है तो ओल्डर वर्जन सर इसको कैसे बना सकते हैं, तो आपको विंडो में जाना है, उसके बाद यहाँ पे लेआउट, लेआउट में जाने के बाद आपको क्लासिक कर देना है। जैसे ही आप क्लासिक करेंगे तो ये आपका जैसे 911 होता था उस तरीके का एक इंटरफेस हो चुका है। तो हमें बेसिकली इसको जो देखने वाली बात है वो है कि हमें इस तरीके से काम नहीं करना है, बिकॉज ऑफ सारे टूल्स मेरे हिडन हो चुके हैं अभी, तो हम हिडन वर्क पे काम नहीं करेंगे। तो हम किस पे काम करेंगे, हम करेंगे हाँ, हमेशा स्टैंडर्ड व्यू पोर्ट पे काम। इससे होगा क्या, आपका जो वर्क है ना वो बहुत इजी हो जाएगा, काम करना बहुत इजी हो जाएगा और इससे बेनिफिट बहुत मिलता है और वर्क की जो स्पीड है वो भी आपकी ऑटोमेटिकली इंक्रीज होती है। क्योंकि अगर आपको सारे टूल्स ओपन मिल रहे हैं तो इजीली आप उसको इजीली पिक कर पाएँगे, अदरवाइज फिर नहीं तो फिर उसको ढूंढना पड़ेगा, सर्च करना पड़ेगा, उसके हिडन को शो कराना पड़ेगा।
तो वहाँ पे बहुत सारी थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। इसलिए हम कोशिश करते हैं कि स्टूडेंट्स को हम, ठीक है, कि इजी से इजी वे दे सकें, ठीक है। तो अब हमारे पास जो ऑप्शन है, ये हमारे पास सारे विंडो और मेन्यू बार्स और पेज के व्यू पोर्ट्स हैं, इनकी आगे बात करेंगे हम सारों की। ये लेफ्ट साइड में अगर हम बात करें तो ये है हमारे टूल बॉक्स, यानी कि हमारे जो क्रिएटिंग टूल बॉक्स होता है वो है हमारे पास कि टूल्स हैं कि सिलेक्शन कैसे करना है, किसी वेक्टर को रोटेट कैसे करना है, एडिट कैसे करना है, डिस्टोर्ट कैसे करना है, टाइप कैसे करना है, वेक्टर को बनाना कैसा है, सर्किल को कैसे बनाना है, रेक्टेंगल या आर्क कैसे बनाना है, वो सारी चीजें हमारे पास अवेलेबल है। ये वाले जो मैंने जस्ट अभी बताए हैं आपको। उसके बाद आ जाता है, ये होते हैं आपके किसी बने हुए ऑब्जेक्ट को या थ्री डी ऑब्जेक्ट को स्कल्पटिंग करने के काम में आते हैं। स्कल्पटिंग का मतलब जैसे हम कोई फ्लावर बना रहे हैं, उसमें कहीं हार्डनेस रह गई तो उसको स्मूथ करना है, कॉर्नर को, या कोई फेस बना रहे हो फेस को आपको स्मूथ करना है, वो सारी चीजें हमें क्या करनी है यहाँ पे यूज लेने आए। But behalf of the first part हम बात करते हैं, ये हमारा है थ्री डी व्यू, और थ्री डी व्यू बेसिकली काम करता है आपका फाइनल आउटपुट के लिए, या जो थ्री डी ऑब्जेक्ट्स हम एम्बॉसिंग करेंगे उनको कैसे देखते हैं। अगर इसको मुझे अभी ये आपको बिल्कुल फ्रंट दिखाई दे रहा है, अगर मैं रोटेट करता हूं तो माउस का लेफ्ट क्लिक के साथ आप देख सकते हैं कि इसके, सॉरी, माउस का मिडिल बटन जो है उसको अगर प्रेस करके रखेंगे तो आप देखिएगा यहाँ पे आपको इस तरीके से इसको रोटेट कर रहे हूं। ये क्या हो रहा है, जो शीट पे मेरा काम हुआ है उसको रोटेट किया। अगर मैं शिफ्ट दबा के वर्क करूंगा तो इट विल बी मूव. ये अब क्या हो रही है, मेरी मूव हो रही है, ठीक है। तो आप जैसे मान लो बड़ा पीस है कोई और उसको पूरे को एक ही बार में बना रहे हो, तो हमें क्या करना है, मूव करना है। रोटेट करके इसलिए देखते हैं कि कैसा दिख रहा है, यानी कि थ्री डी ऑब्जेक्ट अगर कोई बना रहे हैं तो चारों साइड से रोटेट करके देखेंगे यार कैसा दिख रहा है, ठीक है। और अभी हम जो काम करेंगे इस सॉफ्टवेयर पे वो तीन एक्सिस का काम होता है, एक्स, वाई और जेड, यानी कि आपकी हाइट, विड्थ और डीप। डेप्थ की बात जब मैं करता हूं तो जेड जो होता है यानी कि डीप जो होता है उसकी बात करूंगा यहाँ पे, ना कि हम 360 रोटेशन की बात करेंगे। 360 रोटेशन का भी काम होता है, वो हम आगे चल के देखेंगे कि किस तरीके से इसको लेथ में कन्वर्ट कर सकते हैं किसी डिजाइन को। ओके, सो अभी हम बात करते हैं, यहाँ पे हम थ्री डी की बात किया, यहाँ पे कुछ व्यू पोर्ट से देखेगा आइसोमेट्रिक व्यू, जैसे हमारा ऑटोकैड में होता है आइसोमेट्रिक व्यू, यानी कि इसको हम आइसोमेट्रिक को पर्सपेक्टिव व्यू भी बोल सकते हो कि आप किसी भी एंगल में घुमा के देख सकते हो, ठीक है। इसी तरीके से हमारे पास लेफ्ट व्यू होता है, शॉर्टकट की साथ में आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे देखो लेफ्ट बिल्कुल फ्लैट हो गया, बिकॉज ऑफ अभी कुछ इम्बोसिंग इफेक्ट नहीं है, थ्री डी का ऑब्जेक्ट नहीं है, इसलिए आपको ये क्या कर रहा है, लेफ्ट दिखा रहा है। फ्रंट में भी सेम ऐसा ही दिखेगा और ये हमारा टॉप है। ओके, तो यहाँ पे आप सारी चीजें देख सकते हो, जैसे कंट्रोल जीरो अगर दबाएंगे तो बॉटम होता है, कंट्रोल वन दबाएंगे तो आइसोमेट्रिक, कंट्रोल टू दबाएंगे तो आपका लेफ्ट, कंट्रोल थ्री दबाएंगे तो आपका, ठीक है, वापिस आपका आइसोमेट्रिक आ गया, ठीक है, कंट्रोल फोर दबाएंगे तो आपका फ्रंट आ जाएगा और कंट्रोल फाइव दबाएंगे तो आपका टॉप आ जाएगा। ओके, इस तरीके से आपका क्या होता है शॉर्टकट की, बट हमें यहाँ पे शॉर्टकट की की ज्यादा नीड नहीं होती है। थ्री डी में हम डायरेक्टली माउस को बटन दबा के, मिडिल बटन दबा के ही हम क्या कर सकते हैं, इसको यूटिलाइज कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे जस्ट देखिएगा थ्री डी के जस्ट साइड में आपको टू डी व्यू भी नजर आ रहा है। तो ये टू डी व्यू में काम क्या होता है, वेक्टर्स बनाने का काम होता है बेसिकली, कि हम लाइन आर्ट, या अगर मैं जब भी वेक्टर की बात करता हूं ना, तो मतलब उसका होना चाहिए आपके माइंड में क्वेश्चन आ जाना चाहिए कि हम क्या बनाएंगे, लाइन आर्ट बनाएंगे। लाइन आर्ट यानी कि जिससे हमें थ्री डी बनाना है और थ्री डी बनाने के लिए हम उसके लिए वर्क कराएंगे, या टू डी का वर्क हो उसके लिए बेसिकली हमें क्या चाहिए। अब यहाँ पे सॉफ्टवेयर में काम करने के लिए लाइंस होनी चाहिए हमारे पास। जब हमारे पास लाइंस होंगी ना तभी हम इसमें काम कर पाएंगे, अदरवाइज काम नहीं कर पाएंगे। इसीलिए मैं स्टार्टिंग ऑफ द चैप्टर में आपको बताया था कि हम डीएक्सएफ फाइल हो, ऑटोकैड की फाइल हो, कोरल ड्रॉ की फाइल हो, उसको हमें चेंज करके, या फिर हमें कुछ हिंदी लेटर्स लाने हैं कहीं से तो कोरल की फाइल को एक्सपोर्ट करेंगे डीएक्सएफ या ईपीएस में, देन उसके बाद हम artcam में लेके आएंगे। बिकॉज हमें क्या चाहिए, लाइन आर्ट चाहिए, तो लाइन आर्ट के लिए हम वो सारी चीजें करते हैं। अब यहाँ पे है फर्स्ट टूल हमारे पास सिलेक्शन, इसका शॉर्टकट की होता है एन, ठीक है। सेकेंड नंबर का टूल होता है नोड एडिटिंग टूल, इसका शॉर्टकट की भी एन होता है। अगर आप एक बार एन दबाएंगे तो सिलेक्शन टूल, एक बार दबाएंगे तो एन। ऑलरेडी मेरे पे ये सिलेक्ट हुआ था सिलेक्शन टूल, तो इसलिए node editing, node editing tool पर आपका आ गया। वापिस मैं क्लिक करता हूं तो देखिएगा डार्क हो गया। तो हम कोई लाइन बनाते हैं, इसको बोलते हैं हमारा क्रिएट पॉलीलाइन टूल। और जो भी मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ किसी अदर सॉफ्टवेयर से लाइन आर्ट नहीं लाऊंगा, मैं यहाँ पे ही काम करूंगा। जब नीड होगी तो करेंगे। जितना भी काम हम थ्री डी वगैरह का सब artcam में ही बनाते हैं, जिससे बच्चे को ये क्लेरिफिकेशन हो सके कि ये वेक्टर आपने क्यों बनाया और किस लिए बनाया और इससे बेनिफिट क्या होगा। क्योंकि कहीं और से बना के लाएंगे, हम कैड से बना लाए, बाद में मुझे पता चला कि यार ये तो यूटिलाइज ही नहीं हो रहा वेक्टर, इट विल बी हमारा टाइम वेस्ट हो गया वहां पे। तो पहले आप artcam पे प्रैक्टिस करें, देन उसके बाद आप यहाँ पे <clears throat> कोरल किसी अदर सॉफ्टवेयर को यूटिलाइज करें, तो आपके लिए वहां पे फिर बेनिफिट होगा, ठीक है। तो अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पे सिलेक्ट पॉलीलाइन टूल लिया। पॉलीलाइन टूल क्या करता है, आपको सीधी सीधी लाइनें बनाता है। सीधी लाइन का मतलब आप सीधी भी बना सकते हो, एंगल वाइज भी जा सकते हो, किसी भी एंगल में आप इसको बना सकते हो, ये देखिएगा, ठीक है। बट सेकंड नंबर का जो टूल है, ठीक है, वो है आपका क्रिएट रेक्टेंगल, यानी कि रेक्टेंगल भी आप बना सकते हो, ये रेक्टेंगल होता है। अगर आपको स्क्वायर बनाना है तो यहाँ पे देखिएगा राइट साइड में इसका प्रॉपर्टी आ जाता है क्रिएट स्क्वायर, तो हम क्रिएट स्क्वायर पे क्लिक करेंगे। अब जब भी बनाएंगे तो आपका स्क्वायर ही बनेगा सर, ये देखिएगा।
ठीक है, ये देखिएगा स्क्वायर ही बन रहा है। ओके, तो ये हमने स्क्वायर बनाया, कंट्रोल जेड से मैंने वापस अंडू कर दिया। दूसरी चीज ये, जितने आपके क्लोज वेक्टर होते हैं, क्लोज वेक्टर कैसे होते हैं, जैसे मैं कोई एक पॉलीलाइन ले लिया इस तरीके से और इसको यहाँ से यहाँ तक बंद कर दिया, यहाँ से मैंने स्टार्ट किया, वहाँ पे आके वापस क्लिक कर दिया, तो आपको देखिएगा यहाँ पे ग्रीन पॉइंट नजर आ रहा है। ये ग्रीन पॉइंट क्या होता है, इसका मतलब होता है कि आपका ये जो लाइन है ये पूरा क्लोज हो चुका है। तो जितने भी क्लोज ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं, जैसे रेक्टेंगल है, सर्किल है, ठीक है, तो ये जितने भी ऑब्जेक्ट है इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो आपको इलिप्स भी मिलेगा, तो सर्किल है। तो जब तक आप इसके डॉट डॉट नजर आ रहा है, जब तक आपका ये वेक्टर क्रिएट नहीं हुआ है, तो इसके लिए आप कीबोर्ड का एंटर प्रेस करेंगे, या आप अपने सॉफ्टवेयर के राइट साइड में देखो यहाँ पे टूल का सेटिंग आता है, वहाँ से क्रिएट कर सकते हैं, या फिर आप माउस का राइट बटन जो है वो प्रेस करेंगे तो भी आपका वेक्टर क्रिएट हो जाएगा। तीनों ऑप्शन मेरे पास अवेलेबल है। ठीक है, यहाँ पे हम कोई भी ऑब्जेक्ट बना रहे, कितना रेडियस पे बना रहे हो, क्या साइज है उसका देखिएगा, ये साइज है, ठीक है, और यहाँ पे रेडियस कितना रखना चाहते हो या डायमीटर कितना रखना चाहते हो, वो आपको यहाँ पे पूरी डायमेंशन मिलती है। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या क्रिएट करेंगे, तो क्रिएट आपका ये ऑटोमेटिकली हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से क्या होता है हमारा ये क्लोज वेक्टर्स रेडी होते हैं। ठीक है, उसके बाद आपका आता है स्टार वगैरह। ठीक है, तो यहाँ पे स्टार्स को इस तरीके से, अभी देखो कितने स्टार बने, चार, मेरे को चाहिए बारह। तो जैसे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ज्योमेट्री में देखो इसका नंबर ऑफ पॉइंट्स आ जाएगा। मान लो आपने बारह कर दिया, तो अब अगर आप बनाएँगे तो आप बनाइएगा यहाँ पे, ठीक है, और देखिएगा इस तरीके से आपकी बारह कॉपी हो गई। ठीक है, जूम इन जूम आउट, आपका जो व्यू पोर्ट है उसको जूम इन जूम आउट अगर कर रहा हूं तो माउस का मिडिल बटन जो है उसको स्क्रॉल करेंगे तो जूम इन जूम आउट हो जाएगा। यहाँ पे कुछ टूल्स है, अगर ये भी जूम इन है, ये जूम आउट है, ये आपका प्रीवियस व्यू है, यानी कि जब आपने जूम इन जूम आउट करके देखा तो उसका एक अंडू दिखाता है। ये हंड्रेड बाई हंड्रेड का साइज है, ये आपका फिट टू मॉडल है कि आपका कितना फिट है, और ये है आपका फिट टू स्क्रीन, ये आपका स्क्रीन यानी कि जो आपने सिलेक्शन कर रखा है उसको ही दिखाएगा सिर्फ उस टाइम। तो ये आपका फिट टू स्केल मॉडल और ये सिलेक्शन विद फिट स्केल है। ठीक है, सिलेक्शन। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, नॉर्मली यहाँ पे जो व्यू दिखाई देता है उसके अंदर ही काम करते हैं, और कभी भी वेक्टर हमारा व्यू पोर्ट के बाहर नहीं जाना चाहिए, यानी कि जितनी हमने सीट बनाई है उस सीट से बाहर नहीं जाना चाहिए। ठीक है, तो ये हमारे माइंड में बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि हम जो वर्क कर रहे हैं वो हमारा एकदम पर्टिकुलरली वर्क होना चाहिए और उसके बिहाफ पे हमने वर्क करना है।
तो इस तरीके से आपको क्या करना है, वेक्टर्स बनाने हैं। अब मान लो हमें कुछ वेक्टर्स बनाने हैं। सबसे पहले देखिएगा मैं बात करता हूं, जैसे हमने यहाँ पे एक कोने से कोना एक लाइन बनाई, तो देखिएगा मेरा ना एक, अब ये स्क्वायर है, तो ये स्क्वायर है, तो अगर मैं यहां से इसको रेक्टेंगल कर दूंगा तो अभी बनेगा नहीं। वापिस मुझे इस पे क्या करना पड़ेगा, क्लिक करना पड़ेगा और अब मेरा ये रेक्टेंगल बनेगा। अब मेरा जो ये रेक्टेंगल है ये फिट टू फिट है। कैसे हुआ? सबसे पहले तो आपको क्या करना है सर, यहाँ पे देखो टू डी में आपको यहाँ पे ऊपर नंबर्स आते हैं, इसको बोलते हैं रूलर, इसको बोलते हैं रूलर। तो रूलर कहां से आता है, व्यू में जाना है और शो रूलर ऑप्शन है, ये हमेशा आपका चेक ऑन होना चाहिए, हमेशा इसको चेक ऑन रखना है। दूसरे नंबर पर जैसे मान लो मैंने एक यहाँ पे एक बना दिया, ठीक है। अब अगर मैं कोई भी ऑब्जेक्ट लेता हूं, देखो आपको यहाँ पे हल्के हल्के पॉइंट्स नजर आते हैं, इनको बोलते हैं मिड पॉइंट, ठीक है, यानी कि हिंट दे रहा है कि आपका ये मिड पॉइंट है, यहां से आप एक लाइन बना सकते हो, यहां से यहां तक गए, इस तरीके से आपने एक लाइन बना दी, ये देखिएगा यहाँ पे देखो हल्के हल्के लाइंस दिख रही है आपको, ठीक है। सो इसके लिए क्या करना है, आपको व्यू में जाना है और स्नैप में जाना है और यहाँ पे दो ऑप्शन ऑटोमेटिकली ऑन मिलेंगे आपको, अगर नहीं मिले तो ये तीनों जो ऑब्जेक्ट है, यानी कि snap to guideline, snap to object and snap to hint, ये तीनों आपको ऑन करने हैं, क्योंकि इनको ऑन करने से क्या होगा कि आपका जो वेक्टर है वो टच टू टच काम करेगा। मान लो मैंने इतना बनाया, अब मुझे क्या करना है, एक आर्क बनाना है, तो आर्क को सिलेक्ट किया। अब देखो जैसे मैंने क्लिक किया तो यहां पे देखो प्लस का साइन आ गया, तो यानी कि आपका बिल्कुल टच है, पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, और ये देखिएगा ये आर्क बन गया मेरा, ठीक है। तो आपका ये रेक्टेंगल बन गया। तो हमें हर ऑब्जेक्ट को करने की थोड़ा सा टेक्निक्स की जरूरत है, बस हम टेक्निक को पिक करेंगे और वर्क हमारा होता हुआ जाएगा, ठीक है। अब मान लो कि मैंने यहां से एक आर्क बना दी, ठीक है। अब मेरे को इस आर्क से, ठीक है, यहां से ये यहां तक ऐसे बना दिया, मान लो मैंने ये नोड एडिटिंग टूल लिया, देखो यहाँ पे कुछ स्मूथनेस नहीं नजर आ रहा आपको, ठीक है। यहाँ पे जबकि अगर मैं इसको लेता हूं सर्किल को और इसको नोड एडिटिंग पे देखेगा आपको स्मूथनेस, यानी कि यहाँ पे जो ब्लू कलर के पॉइंट आ रहे हैं ये होते हैं सर आपके स्मूथ पॉइंट, ठीक है। और अगर हम इस आर्क को सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा है। दूसरी चीज ये अगर स्मूथनेस है तो यहाँ पे देखिएगा इसकी कुछ टूल सेटिंग है, अगर ये आपको ब्लू कलर के, इनको बोलते हैं हम टेंजेंट, ये देखिएगा नोड को पकड़ के खींचा, टेंजेंट बोला। अगर इसको मैं ऑन रखूंगा तो ये आपको नहीं दिखाई देगा, तो ये आपको कहीं ना कहीं जब इसको एडिट करेंगे ना तो मान लो ऐसे पकड़ के किया तो अच्छे से नहीं हुआ, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको ऑफ कर देता हूं तो आपको प्रॉपर तरीके से आप इसको एडिटिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो अब अगर मेरे को ये आर्क जो टूल है अगर इसको करना है तो कैसे करेंगे, तो इसके लिए एक टूल होता है। देखो अभी मेरा जो कर्सर है माउस का वो बिल्कुल ब्लैक नजर आ रहा है, जब मैं इसके ऊपर लेके जाता हूं तो ये व्हाइट हो गया। अब राइट क्लिक करेंगे माउस का और यहाँ पे एक ऑप्शन होता है कन्वर्ट स्पैन टू बेजियर।
शॉर्टकट की होता है इसका शिफ्ट प्लस बी। ओके, तो अब मैंने क्या किया, क्लिक किया। अगर आपको भी शिफ्ट प्लस बी करना है तो ये कर्सर व्हाइट ही होना चाहिए, तब आप शिफ्ट दबाएंगे देन बी दबाएंगे तो आपका वर्क हो जाएगा। ओके, अब आपको यहाँ पर देखिएगा टेंजेंट्स नजर आ गए। टेंजेंट को जैसे नजर देखा तो हमने देखिएगा यहाँ पे आप इसको एडिटिंग कर सकते हो। इट आपकी एक लीफ रेडी हो रही है देखिएगा। और अब यहाँ पे मेरे पास इसको मिरर करना है तो यहाँ पे मिरर ऑब्जेक्ट है, बिकॉज मेरे को जो लेफ्ट चाहिए वही मुझे राइट चाहिए। दोनों को सिलेक्ट किया, ज्वाइन ऑप्शन। यहाँ पे दो ऑप्शन होते हैं, एक आप मैनुअली ज्वाइन कर सकते हैं, एक आप ऑटोमेटिकली ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसको बोलते हैं ऑटोमेटिकली, बट समटाइम्स हमें ऑटोमेटिक चाहिए, बट सम कंडीशंस में हमें क्या करना है, इसको मैनुअली ही ज्वाइन करना होता है। तो हम ऑन किया और इसको लेफ्ट साइड में इसको मिरर कर दिया, ये देखेगा आपका एक लीफ बन चुका है। अब इस लीफ को बॉटम करना है, आप इसको बॉटम कर दीजिएगा, ठीक है। अब इसको कंट्रोल सी और कंट्रोल वी करके टी इज इक्वल टू होता है transformation tool. Okay, transformation tool पे क्लिक किया और इसको यहां से 90 डिग्री पे मैंने रोटेट कर दिया, ये देखिएगा। बट अगर कोई मुझे बोले कि इसको 2D काटना है, 2D कट जाएगा, लेकिन ये अभी नहीं कटेगा बिकॉज ऑफ वेक्टर क्या हो रहे हैं आपके, इंटरसेक्शन हो रहे हैं। अगर वेक्टर आपके इंटरसेक्शन हो रहे हैं तो आपका 2D की प्रोफाइल रेडी नहीं होगी। तो अब आप बोलेंगे क्या करना चाहिए, हमें करना चाहिए इसके लिए कि इसको हम करते हैं सेंटर। सेंटर की शॉर्टकट की होती है shift plus F nine, sorry only F nine, ये आपका सेंटर हुआ। इन दोनों को देखो, अगर मैं लेफ्ट से पकड़ता हूं तो सारे वेक्टर सिलेक्ट हो जाते हैं, अगर मैं इस पे क्लिक करूंगा तो सिंगल ही सिलेक्ट होगा, या फिर मेरे को अगर लेफ्ट से सिलेक्ट करना है तो पूरा सिलेक्ट करना पड़ेगा ऐसे। अब हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा गैप दे देते हैं, हो गया गैप, जैसे एक को इतना रखा और इसको हमने ऊपर किया। अब मैं इसको कंट्रोल, सिंगल सिंगल को पिक कर लेता हूं, control C and control V and इसको, सॉरी हम तो ऑलरेडी इसको कंट्रोल सी कंट्रोल वी तो कर चुके हैं ना, इसको दोनों को पिक किया और सिर्फ रोटेट कर देंगे तो टी दबाएंगे, ट्रांसफॉर्मेशन टूल एक्टिव, यहाँ पे राइट साइड में देखेगा रोटेशन डाला 90 डिग्री पे, ये देखेगा। अब आपकी ये कटिंग हो जाएगी, बट आप बोलेंगे कि जी कटिंग तो हो जाएगा लेकिन ये तो मेरी सीट से बाहर निकल रहा है, तो ये भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि सीट से कोई डिजाइन बाहर ना निकले आपका, ठीक है। अगर सीट से कोई डिजाइन आपका बाहर निकल रहा है तो इसका मतलब आपका क्या हुआ, वो program out of the material जाएगा और वहां पे आपके मटेरियल को खराब कर देगा। तो जब भी हमें कोई एक डिजाइन ऐसा बनाना होता है तो इसीलिए मैंने सबसे पहले क्या किया, एक बॉर्डर बनाता हूं सबसे पहले। जब भी हम जाली का काम करते हैं तो इस तरीके से एक बॉर्डर बनाता हूं। जैसे मान लो ये बॉर्डर बनाई, ठीक है, और मान लो यहाँ पे आपने को पार्टी ने बोला कि यार यहाँ पे ना 2 इंच का या 1 इंच का मुझे बॉर्डर चाहिए तो यहाँ पे अपने पास ऑप्शन होता है, इसको बोलते हैं ऑफसेट वेक्टर्स, यानी कि वेक्टर का ऑफसेट, यानी कि हमें वेक्टर ऑफसेट में आउटसाइड, इनसाइड और बोथ साइड। अभी हम अंदर की ओर लाएंगे तो इसको इनसाइड करेंगे, और मान लो मुझे बोला कि एक इंच ही करना है, तो एक इंच में अपना कितना एमएम होता है, 25.4। ओके, इसको क्या करेंगे, डिलीट ऑन हो रखा है, इसको ऑफ चेक कर लेंगे, डिलीट को ऑन ऑफ कर देंगे तो आपका डिलीट नहीं होगा, यानी कि ओल्डर जो वर्जन है, यानी कि जो ये वाले जो वेक्टर है वो डिलीट नहीं होगा, अदरवाइज आपका ये डिलीट हो जाएगा। जैसे मैं इसको ऑन करता हूं, इसको अब हम वापस लेते हैं, तो इसको अगर हम डिलीट ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं तो ये आपका डिलीट हो जाएगा, ये देखिएगा। तो अब कितना हो गया, दो इंच का बॉर्डर हो चुका है मेरा, ठीक है। अब आपको कोई भी ऑब्जेक्ट बनाना है तो आप इसके अंदर बनाइएगा। मान लो जैसे मैंने एक यहाँ पे ऑब्जेक्ट बना दिया, ठीक है। दूसरा मैंने क्या किया कि यहां से एक ऑब्जेक्ट बनाया हमने इतना और ऐसे किया, ठीक है। इसको हल्का सा शिफ्ट प्लस बी कर देंगे, क्यों? क्योंकि मुझे इसको सीधा ऑब्जेक्ट बनाना है, ठीक है, ये बना दिया, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करता हूं, इसको राइट लेफ्ट साइड में मिरर कर देता हूं ज्वाइंट के साथ, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, इसकी एक डुप्लीकेट लेनी है। अब अगर मैं इसको कॉपी करूंगा तो कैसे करूंगा, किस तरीके से यूटिलाइज करेंगे या कैसे हम इसको प्री डिफाइन करेंगे। तो अभी तो मतलब जितना गैप मुझे यहाँ पे है उतना गैप यहाँ पे भी तो चाहिए ना। तो यहाँ पे एक ऑप्शन होता है जिसको बोलते हैं हम ब्लॉक एंड रोटेट कॉपी। ये बहुत इजी सा टूल है, इसको रोटेट कॉपी और ब्लॉक कॉपी। तो रोटेट कॉपी को पहले देखते हैं, क्लिक करते हैं, यहाँ पे होता है और सेंटर पॉइंट कि कहां से रोटेट करना है, हमें इस सर्किल के सेंटर से रोटेट करना है। ये सर्किल का सेंटर आ गया, ये देखिएगा, ये है, क्लिक किया, जीरो जीरो हो गया। अब आपको कितनी कॉपी चाहिए, मान लो आपने कर दी आठ कॉपी, तो यहाँ पे आपकी आठ कॉपी रेडी हो जाएंगी, देखिएगा, है इजी, ठीक है। क्योंकि ये देखो हम कटिंग भी करना है ना, तो हमें यहाँ पे गैप बराबर होना चाहिए और हमारा गैप ऐसा होना चाहिए वो टूटना भी नहीं चाहिए आपका, तो इसलिए हमने क्या किया, ये देखिएगा। तो अभी यहाँ पे गैप कितना आ रहा है, तो यहाँ पे नापे, ये होता है हमारा मेजरमेंट टूल। तो यहां से हम क्या करेंगे, इसको नापेंगे तो कितना गैप आ रहा है, सत्रह एम एम, बहुत सही गैप है आपका, बारह लीफ कट जाएंगी आपकी, ठीक है। तो इस तरीके से अगर हम करेंगे तो इसको करेंगे। अब कोई बोलता है कि नहीं मेरे को ये लीफ जो है ना डुप्लीकेट चाहिए, अभी और चाहिए, तो कंट्रोल सी और कंट्रोल वी करेंगे और टी दबा के इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा रोटेट कर देंगे, यानी कि इस तरीके से मान लो मैंने रोटेट कर दिया, ठीक है, इन दोनों के सेंटर में रख दिया। अब इसका साइज बढ़ाना है, नहीं तो अभी हमारा क्या इंटरसेक्शन हो रहा है। अब हम क्या करते हैं, इसको लॉक कर देते हैं, यानी कि एक्स जो चाहिए वही वाई भी बढ़ानी है, तो 700 करते हैं, अभी नहीं 700 से कुछ नहीं होगा, इसको कर दीजिएगा 1000, ठीक है, 1000 से भी कुछ नहीं हुआ आपका, इसको करो 1300, ठीक है, अभी भी कुछ नहीं होगा, ठीक है, 1600, ठीक है, अभी देखो गैप आया हल्का सा, पर थोड़ा और बढ़ाओ, ठीक है, अब ठीक है, ठीक है, ये देखो तो हमने बड़ा कर दिया, तो डिजाइन के साथ साथ आपकी जाली भी बड़ी हो गई। अब मान लो कि ये एक्स्ट्रा पार्ट नहीं चाहिए मुझे, तो इसको बोलते हैं हम ट्रिमिंग करना। अब ट्रिमिंग कैसे करेंगे, एक साथ में, यानी कि जो कट भी जाए और जुड़ भी जाए। क्लिक किया, शिफ्ट दबाएंगे, फिर हम इस पूरे को सिलेक्ट करेंगे। अब ने हमने ये क्या किया, पूरा सिलेक्ट कर लिया। यहां पे अपने एक टूल होता है जिसको बोलते हैं वेक्टर क्लिपिंग टूल, क्लिक किया, उसके बाद हम इनसाइड और ट्रिम, यानी कि अंदर का बच जाए और आउटसाइड डिलीट हो जाए। क्लिपिंग पे क्लिक करो, ऑटोमेटिकली आपका देखो कटिंग हो गई है, देखो हो गई। तो इस तरीके से हम इसकी क्या कर सकते हैं, यूटिलाइज कर सकते हैं और इसको बना सकते हैं। फाइल को सेव करने के लिए कंट्रोल प्लस एस करना है। जहां पे आप डेस्टिनेशन देना चाहते हैं वहां पे डेस्टिनेशन दीजिएगा, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे दे दिया, ठीक है, जैसे मैंने स्कोप डाला, ठीक है, और ओके किया, और यहाँ पे जैसे मैंने लिखा क्लास वन, ओके, और artcam इसका नेटिव फॉर्मेट जो होता है डॉट ए आर टी होता है, और जो कि artcam 18 में ही ओपन होगा, इससे लोअर वर्जन में नहीं, या इससे हायर में तो चला जाएगा, लाइक 19 है, 20 है, अगर आएगा तब। अभी 18 ही सबसे हायर है, जब इससे बाद आगे आएगा कोई तो उसमें ओपन हो जाएगी, लेकिन 17 हो गया, 9 में हो गया, उसमें फाइल ओपन नहीं होगी आपके लिए। अगर कोई बोलता है मैंने वेक्टर यहां पर रेडी किया है और इसको मुझे 9 में लेके जाना है, तो आप फिर क्या करेंगे, इस वेक्टर को एक्सपोर्ट करेंगे। तो वेक्टर में आएंगे, एक्सपोर्ट में जाएंगे, और यहां से डीएक्सएफ चाहिए तो डीएक्सएफ और ईपीएस चाहिए तो ईपीएस। तो हमने ईपीएस ले लेते हैं, ये क्लास 1 डाल दिया जैसे मैंने, और इसको सेव करेंगे। जैसे सेव किया तो फाइल आपकी एक्सपोर्ट हो चुकी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जो फोल्डर बनाया है आपका स्कोप के नाम का, और ये देखिएगा ये डॉट ईपीएस फॉर्मेट आ रहा है, इसका नेटिव फॉर्मेट ये है। अब अगर आप इसको ड्रैग करके यहाँ पे डायरेक्टली ओपन भी करेंगे तो आपकी ये इमेज इंपोर्ट हो गई, ये देखिएगा, ठीक है, सॉरी वेक्टर इंपोर्ट हो चुके हैं और ये ग्रुप में है, ठीक है। तो हम इसको अनग्रुप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कंट्रोल यू से अनग्रुप होता है और यहाँ पे अनग्रुप वेक्टर भी लिखा हुआ है, या ऑल अनग्रुप लिखेंगे तो ऑल अनग्रुप हो जाएगा, ये देखिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमें क्या करना होता है, बेसिक जो थिंग है उस पर काम करना है, ठीक है। सो नेक्स्ट सेशन में हम फिर आपको आगे लेके चलेंगे कि टू डी प्रोग्राम्स कैसे बनते हैं और यूनिक डिजाइन्स पे कैसे काम करना होता है, सिमेट्रिकल डिजाइन्स कैसे बनाएंगे। Thank you so much.